बाई और बहनों यहां उपस्तित प्रतेट प्रवासी भारतिय अपने अपने खेत्रों में और साधर्न उपलब्धियों के साथ अपने देश की माटी को नमन करने आया है और यह प्रवासी भारतिय सम्मेलन मद्यप्रदेश की उस धर्ती पर हो रहा है जिसे देश का रदयक्षेत्र कहा जाता है MP में मा नर्दा का जल यहां के जंगल आदिवासी परंपरा यहां का अध्यात्मा ऐसा कितना कुछ है जो आपकी सियात्रा को अविश्मन यह बनाएगा अभी हाली में पासही उज्जेन में भगवान महाकाल के महालोग का भी भव्य और दिव्य विस्तार हुआ है मैं आशा करता हूँ आप सब वहाँ जाकर भगवान महाकाल का अशिरवाद भी लेंगे और अध्यूत अनुभों का हिस्सा भी बनेंगे साथियों वैसे हम सभी अभिज्जी सहर में हैं वो भी अपने आप में अध्यूत है लोग कहते हैं कि इंदोर एक शहर है लेकिन मैं कहता हूँ इंदोर एक दौर है ये वो दौर है जो समय से आगे चलता है फिर भी विरासत को समेटे रहता है इंदोर ने स्वत्तता के ख्षेत्र में देश बेक अलग पहचान सापित की है खाने पिने के लिए अपन इंदोर अपन का हिंदोर अपन का इंदोर देश ही नहीं पूरी दुनिया में लाजवाब है इंदोरी नमकिन का स्वाद यहां के लोकों के यहां पर जो वहे का पैशन है साबू दाने की खिचडी कचोरी समोसे सिखंजी जिसने भी इसे देखा उसके मुह का पानी नहीं रुका और जिसने इने चखा उसने कहीं और मुड कर नहीं देखा इसी तरह चपन दुकान तो प्रसी दहाई ही सराफा भी महत्वपू है यही वजह है कि कुछ लोग इंदोर को स्वच्चता के साथ साथ स्वाद की राजधानी भी कहते है मुझे भी स्वास है यहां के अनुभव आप खुद भी नहीं भूलेंगे और वापस जाकर दूसरों को यहां के बारे में बताना भी नहीं भूलेंगे और यहां कि क्रावाज़्य प्रवसी भारतिय दीवस्ट जाइंस इस्पेशन प्रवाश्व कार भी ऌत्य वहांग समतमुैंग कर दिए इष भी तन्हें अरह में काई झार प्रुड़ित कर सक्कते जर्य लेए हैं have significant place in this journey. India's unique global vision and its important role in the global order will be strengthened by you people. साथ्यों हमारे यहां कहा जाता है स्वदेशो भुवनत्रयम अर्थात हमारे लिए पुरा समसार ही हमारा स्वदेश है मनुष्य मात्र ही हमारा बंदू बांदव है इसी वैचारिक बुनियाद पर हमारे पुर्वजों ने भारत के सांस्कृतिक विस्तार को आकार दिया था हम दुनिया के अलग-अलग कौनों मगे हमने सब्यताओं के समाघं के अनियंत संभावनाओं को समझा हमने सद्यों पहले वैचिव व्यापार के असाधान परंपरा शुरू की थी हम असीम लगने वाले समंदरों के पार गए अलग-अलग देशों अलग-अलग सब्यताओं के बीच व्यावसाई समंद कैसे साजी सम्रुधी के रास्ते खोड़ सके भारत्यों और भारतियों ने करके दिखाया आज अपने करोडों प्रवासी भारतियों को जब हम ग्लोबल मैप पर देखते हैं तो कई तस्वीरें एक साथ उभरती हैं दुनिया के इतने अलग-अलग देशों में जब भारत के लोग एक कॉमन फैक्टर की तरह दिखते हैं तो वसुधय कुटम कम की निभावना उसके शाक्षा दर्शन होते हैं दुनिया के किसी एक देश में जब भारत के अलग-अलग प्राम्तों अलग-अलग छेत्रों के लोग मिलते हैं एक भारत स्रेष्ट भारत का सुखद एहसास भी होता है दुनिया के अलग-अलग देशों में जब सबसे शांत्य प्रिय लोकतांत्रिक और अनुशासित नागरिकों की चर्चा होती हैं तो मदरब डेमोकरसी होने का भारतिय गवरव अनेक गुना बढ़ जाता है और जब हमारे इन प्रवासी भारतियों की योगदान का विश्व आकलन करता है तो उसे ससक्त और समर्थ भारत इसकी आवाज सुनाई देती है इसलिए ही तो मैं आप सभी को सभी प्रवासी भारतियों को विदेशी धर्ती पर भारत का राष्ट दूत ब्रेंड एम्बेसेडर कहता हूँ झाल